हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिज़ाइन का बेबी कैप। इसको आप गर्ल्स के लिए बना सकते हैं या बॉयज़ के लिए बना सकते हैं। एकदम अलग तरीके का है। हमने दो ईयर बनाए हैं, एक वो लगाई है और इस तरह से मैंने इसको बना के कंप्लीट किया है। आई हमने रेडीमेड लगाई है, आप इनको ब्लैक धागे से भी बना सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, यहाँ पे साठ फंदे लेके मैंने एक उल्टे और एक सीधे का बॉर्डर बना लिया है। यहाँ पे मैंने आठ रो का बॉर्डर बनाया है। नौवीं रो सीधे तरफ है जहाँ पे हम इसको सीधा बुनेंगे। आप बॉर्डर कोई भी डाल सकते हैं और बड़ा छोटा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब देखिए, यहाँ से मैंने दोनों तरफ की ये सोलह रो बुनी है नीचे। ये देखिए, इस तरह से हम इसको अब बुनेंगे, इधर से सीधा उधर से उल्टा। तो ये रो हम कंप्लीट करते हैं। ये देखिए, लास्ट तक हमने इसको सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लिया। ये देखिए, लास्ट का फंदा इधर से हमने बुना, उल्टे तरफ से हम इसको उतार लेंगे बिना बुने। ये देखिए ऐसे ये उतार लिया। अब यहाँ से हम बुनेंगे तो उल्टे तरफ से ऐसे बुनना है और सीधे तरफ से सीधा बुनना है। तो अब सीधा उल्टा इसको हम बनाते हुए इसकी लंबाई को हम पूरा करेंगे। पहले जितना लंबा हमें चाहिए उतना हम इसको बना लेंगे, फिर आपको हम दिखाएंगे कि कितनी रो हमने इसमें बनाई। तो ये दो रो हो गई हैं, एक इधर से सीधी और इधर से उल्टी। बाकी अब ऐसे ही इसको बुनना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने ये अठारह रो बना ली है दोनों तरफ की। अब देखिए हम फंदे घटाएंगे। इसकी लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, छोटा या बड़ा जैसा भी रखना चाहें वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसको। तो देखिए, यहाँ पे एक फंदा हमने ये उतार लिया, दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे हमने बुने और यहाँ पे ऐसे दो का एक कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, दो का एक, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे दो का एक। इस तरह से हम दो का एक करते हुए जाएंगे और उल्टी रो पूरा उल्टा बुनना है। इसको हम पहले करते हैं। ये देखिए लास्ट तक हमने बुन लिया। लास्ट में भी हमारे पास ये दो का एक आना चाहिए ऐसे। इस साइड में, इस साइड में छह फंदे आने चाहिए। तो आप इस तरह से इसको बुनेंगे। लास्ट में आपके पास ऐसे फंदे होने चाहिए। अगर कम ज़्यादा है तो आप उनको एक दो रो छोड़ के आप इस साइड में करने लगिएगा। तो ऐसे आप करके उल्टी रो पूरा उल्टा बुन लें। ये देखिए उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से हम एक उतारेंगे और दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे बुनेंगे और इस फंदे के साथ ऐसे दो का एक कर देंगे। और देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसके साथ दो का एक, ये इस तरह से कलियां इधर को ऐसे आ जाएंगी आपकी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो का एक। ऐसे बनाते हुए हम लास्ट तक जाएंगे और उल्टी रो पूरा उल्टा बनाएंगे। अब देखिए अगली सिलाई में हम जब इधर आएंगे तो इस फंदे के साथ दो का एक करेंगे, फिर इसके साथ, फिर इसके साथ, तो ऐसे घटाते हुए लास्ट में जब हमारे पास एक एक फंदा रह जाएगा, जब हम आपको आगे का दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने सभी कलियां बना ली हैं। तो यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इसमें छह कली बनी है। और देखिए मेरे पास देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ फंदे बचे हैं, क्योंकि एक फंदा इधर का बचा है, एक इधर का, और छह कली वाले बचे हैं। सारे फंदे देखिए हमने ऐसे घटा दिए हैं। अब देखिए हम इन फंदों को ऐसे देखिए यहाँ से आठों फंदों को हम इस पे ऐसे ले लेंगे। ये देखिए एक भी फंदा छूटना नहीं चाहिए आपका। और देखिए यहाँ से हम इस वाले में से, ये देखिए इसमें से इसको निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये बिना होल के बंद हो जाएगा पूरा। अब देखिए हम ऊपर से इसकी यहाँ से मिलाते हुए ऐसे सिलाई करेंगे। ये देखिए पूरा इस तरह से। देखिए जो फंदा हमने उतारा है साइड में, सिर्फ हमें उसी को लेना है और सिलते जाना है। तो हम यहाँ तक ऐसे इसको सिलेंगे।
इस तरह से हमने यहाँ तक इसको सिल दिया। ये देखिए यहाँ पे हम पक्का कर देंगे इसको। ये देखिए इसको हमने ये सिल के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए इसके हम ईयर बनाएंगे। तो ईयर बनाने के लिए हमने ये दस फंदे लिए हैं, जिनको हम उल्टा पहली बार में ऐसे सीधा बुनेंगे। यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये देखिए तीन, तीन, छः, तीन, नौ और एक दस। अब देखिए हम यहाँ से दो का एक करेंगे, इधर से एक घटा दिया यहाँ पे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और देखिए यहाँ पे दो का एक, इस तरह से। अब हम यहाँ से इसको ऐसे बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये देखिए अब यहाँ से हम ये दो का एक कर देंगे। उसके बाद हम उधर भी दो का एक करेंगे। ये देखिए, और इधर की रो हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः और इधर भी अब हम वापस दो का एक करेंगे और यहाँ पे ऐसे दो का एक। अब देखिए इस रो को हम सीधा बुन लेंगे ऐसे। ये आप छोटे बड़े अपने हिसाब से बना सकते हैं। अब यहाँ पे हम फिर से दो का एक कर देंगे। ये देखिए ऐसे, और इस साइड में भी दो का एक कर देंगे। अब मेरे पास देखिए दो फंदे बचे हैं, जिनको मैं ऐसे एक को उतार लूँगी, एक को सीधा बुन लूँगी। अब देखिए मुझे वापस जाना है तो हम यहाँ से देखिए ऐसे इस साइड से एक फंदा यहाँ से उठाएंगे। जैसे हमने जितनी रो में ये फंदे घटाए हैं वैसे ही हम इनको उठा लेंगे। ये देखिए यहाँ से, तो ये पूरा बंद बन के कंप्लीट होगा। इधर से इनको हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए दो तीन चार और देखिए यहाँ से एक फंदा उठा लिया, पाँच, अब देखिए इस साइड से यहाँ से, अब इधर से हम पलट लेंगे। दो, इसको हमें बुनना है, एक दो तीन चार पाँच छः और देखिए यहाँ से एक एक फंदा, ये देखिए इस तरह से इधर से ये पूरा बनता हुआ आएगा। हम यहाँ तक ऐसे ही दोनों तरफ से एक एक फंदा उठाते हुए ये दस फंदे कर लेते हैं, फिर दिखा। ये देखिए इसके बराबर हमने यहाँ तक फंदे उठा लिए, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस, दस फंदे हो गए। दस से हमने स्टार्ट किया था। देखिए पूरा ईयर ये बन के कंप्लीट हो गया। अब हम यहाँ से इसको बंद कर देंगे, दो का एक करते हुए इस तरह से। दो, इसको ज़्यादा लूज नहीं छोड़ना है। तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये देखिए इस तरह से। और दसवें फंदे में से हम इस गोले को ऐसे निकाल देंगे। आप वूल कट करके भी निकाल सकती हैं। तो अब देखिए हम इसको ऐसे कर देंगे और यहाँ पे हम वूल थोड़ी लंबी छोड़ेंगे क्योंकि हमें ये ऐसे यहाँ पे टाँकने हैं। अब देखिए इस तरह से हमने दोनों बना लिए। तो हम एक को ऐसे रखेंगे और यहाँ से आप अपने हिसाब से इसको टाँकते हैं। ये दोनों को लेंगे, जो हमने दो ये बनाए हैं इधर से ऐसे दोनों धागे इस तरह से टाँकेंगे इसको अच्छे से। ये देखिए तो ये ज्वाइंट भी हो जाएगा। उल्टे तरफ ये होना चाहिए बैक साइड, जो आप फ्रंट रखेंगे वो आप क्लियर देख लें, जिस तरफ ज़्यादा अच्छा लग रहा हो ये ईयर उधर ही आप इसको आगे रखें।
यहाँ पे हम एक नोट लगा देंगे। उसके बाद ये हम बुल कट करके और क्रोशिया से इसको फिनिशिंग के साथ अंदर कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे ही हम इस साइड का टाँक देते हैं। अब देखिए इसमें लगाने के लिए हम बो बनाएंगे, तो उसके लिए हम इसमें फंदे ले लेते हैं पहले। ये देखिए यहाँ पे हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह फंदे डाले हैं। अब इनको हम इधर से सीधा और उधर से उल्टा बुनेंगे ऐसे। तो इस तरह से हम इसकी चौड़ाई बना के कंप्लीट करेंगे। फिर आगे का आपको दिखाएंगे, इधर से सीधा और उधर से उल्टा बनाते हुए जाएंगे ऐसे। देखिए ये सीधा इधर से हमने बुन लिया। अब इधर से हम उल्टा बुनेंगे, फिर सीधा बुनेंगे, फिर उल्टा बुनेंगे, ऐसे बनाना है। ये देखिए यहाँ पे सोलह रो हमने बना ली है। अब इधर से हम सारे फंदे ऐसे बंद कर देंगे इस तरह से, दो का एक करते हुए सभी फंदे हम पहले बंद करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको बना लिया है। अब देखिए हम इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, और यहाँ से देखिए ये मैं डबल बना रही हूँ, ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए यहाँ से अब हम ऐसे सिलाई करेंगे इस पे। आप सिलाई लगा के भी इसको कर सकती हैं। यहाँ पे ये अंदर के साइड सिलाई लगा दें, उसके बाद भी आप बना सकती हैं इसको। ये देखिए इस तरह से हो गया। ये दोनों हम बराबर कर लेंगे और यहाँ से इस धागे को खींच देंगे और इस तरह से हम यहाँ पे ऐसे लपेटते हुए इसको बना लेंगे। कई बार लपेटना है इसको ऐसे। देखिए टाइट करेंगे, ये वाले धागे अलग कर लेंगे हम ऐसे। देखिए ये हो गया। अब इसको हम यहाँ से ऐसे कर देंगे। यहाँ पे उल्टे तरफ हम इसे टाइट करके और कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे हल्की सी सिलाई लगा सकती हैं। देखिए इस तरह से हम इसको यहाँ पर टक कर देंगे और यहाँ पे हम आई बनाएंगे, दो एक माउथ बनाएंगे। आप चाहें तो रेडीमेड लगा सकते हैं या फिर काली वूल से बना सकते हैं।